हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो आज मैं शेयर करूंगी आप सभी के साथ में बहुत ही ज़्यादा इजी सा स्टार्टर रेसिपी जिसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही अच्छा स्नैक रेसिपी दे रही हूँ, इसे ज़रूर बनाएं। चलिए कैसे बनाना है सीख लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए आपको एक पैन लेनी है जिसमें वन टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डालनी है और इसी के साथ इसमें आपने लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है वन टीस्पून। और अब इसमें आपको हरी मिर्चें डालनी है क्रश कर कर, जो कि मैंने एक दो पीस लिया है। और अब इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो आधे एक मिनट के लिए फ्राई कर लेनी है जिससे लहसुन अदरक और हरी मिर्चें अच्छे से भुन जाएँ। ये देखिए ये मसाला ना भुन चुका है और अब इस तरह से जब ये मसाला भुन जाता है तो फ्लेम को आपको मीडियम कर देना है और इसमें आपने चिकन डालना है। तो मैंने यहाँ पे हाफ चिकन ब्रेस्ट ली हुई है और इसे मैंने इस तरह से पीसेस में कट कर कर डाल दिया है। और अब इसी मसालों के साथ में इसे हमें एक से दो मिनट तक भून लेना है। अभी आप चाहे तो फ्लेम हाई कर लें और अब चिकन को अच्छे से इन मसालों के साथ में मिक्स कर लीजिए, भून लीजिए। और इसी के साथ जब ये भुन ही रहा है तो इसमें दो टीस्पून आपने दही डालना है और दही डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे दही का मॉइस्चर निकलेंगे, इसके खुद के जूसेस निकलेंगे और इसमें ये गलता जाएगा। साथ ही इसमें हमें वन टीस्पून नमक भी डालनी है और डालकर इसे फिर से मिलाकर भून लेना है। और जब ये पूरा भुन चुका है तो इसमें हमें एक कप पानी डालनी है और पानी डालकर इसे छः से सात मिनट के लिए हमें कुक कर लेना है। सिक्स सेवन मिनट्स में ये गल चुका होता है और इसमें बहुत अच्छा सा कलर भी आ जाता है। तो यहाँ पे इसे गलते हुए अच्छे से पाँच छः मिनट हो चुके थे, लेकिन इसमें काफ़ी मॉइस्चर है अभी, क्योंकि मैंने इसको लो फ्लेम पे कुक किया था। तो अभी हमें फ्लेम हाई करनी है और ये जो सारा मॉइस्चर है ना इसे ड्राई कर लेना है। देखिए यहाँ पे ये पूरा बोटी जो है गल चुका है और सॉफ्ट हो चुका है। तो इसी तरह का हमें चाहिए था। अभी इसे हमें निकाल लेना है, ठंडा करना है। उसके बाद में इसके रेशे रेशे कर सकते हैं या तो इसे ग्राइंडर जार में डालकर डायरेक्ट ब्लेंड कर लें, जिससे इसके पूरे रेशे अलग हो जाएं। इधर आपको लेना होगा दो तीन आलू, जिसको बॉईल करके ग्रेट कर लीजिएगा। इसमें आपने नमक डालनी है वन टीस्पून या टेस्ट के हिसाब से वन टीस्पून चिली फ्लेक्स यानी कि क्रश मिर्चें। साथ ही इसमें काली मिर्चों का पाउडर डालना है वन टीस्पून। हरी मिर्चें भी बारीक कटी हुई मैं डाल रही हूँ टेस्ट के हिसाब से, और एक प्याज बारीक कटी हुई डालनी है। थोड़ा सा हमें इसमें फ्लेवर के लिए, चटपटा फ्लेवर के लिए चाट मसाला डालना होगा और हमें इसमें ये सूखे से पत्ते डालने हैं जिसकी बहुत अच्छी से खुशबू होती है। और इसी के साथ हमें ना डालना है ये क्रश किया हुआ, हल्का सा श्रेड किया हुआ चिकन। तो मैंने ये पूरी चीज़ें इसमें डाल दी हैं और डालकर हाथों से अच्छे से मिला ले रही हूँ और बहुत ही अच्छा सा ये कंबाइन हो जाएगा। तो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त से आपके ये स्टार्टर स्नैक की रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स एक बार आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ईजी सिंपल स्टार्टर रेसिपी है जैसे कि आपने देखा, और फटाफट ये बन जाता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो कभी भी अगर कुछ इंस्टेंट बनाना हो स्टार्टर में, स्नैक में, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए यहाँ पे ना ये जब मिक्सचर रेडी हो गया है तो इसको बनाने के लिए, शेप देने के लिए मैंने हाथों को थोड़ा सा तेल लगाया है, हल्का सा ग्रीस कर लिया है और अब इसके एक लार्ज लेमन साइज़ के पोर्शन ले रही हूँ और बस इसे, इसको ना अच्छे से रोल कर कर हमें लेनी है स्क्यूअर और इसमें इसे डालकर अच्छे से बस शेप दे देना है। और शेप इसकी बिल्कुल कांदी स्टिक जैसी रहती है। तो बस यहाँ पे देखें ये डालें और डालकर हथेली पे अच्छे से दबा दें और आपकी ये शेप बन जाएगी। तो बस इसी तरह से आपको सारे आलू स्टिक्स बनाकर तैयार कर लेने हैं। देखिए कितने अच्छे से लग रहे हैं। तो अब इसकी नेक्स्ट स्टेप की तैयारी कर लेते हैं, जिसके लिए हमें ना एक स्लरी बनानी है, जिसके लिए हमें लेना होगा दो टेबल स्पून फ्लावर और अब ये फ्लावर में हमें कुछ चीज़ें और डालनी है तो सबसे पहले इसमें पानी डालिए। तो आधा कप मैंने यहाँ पे पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ, जिससे इसमें कोई भी लम्ब्स नहीं रहे और बहुत ही अच्छा सा हमारा स्मूथ सा बैटर बनकर तैयार हो जाए। तो यहाँ पे देखें ये बैटर हमारा तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। तो अब इसमें हमें कुछ स्पाइसेस डालने हैं। तो थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं, थोड़ा सा नमक डाला है मैंने और थोड़ी सी मैं इसमें काले मिर्चों का पाउडर भी डाल रही हूँ। और अब इसे अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देते हैं और ये हमारा अच्छा सा स्मूथ सा लिक्विड पेस्ट रेडी हो गया है, जो कि हमारी स्लरी है, आगे काम आएगी। साइड कर लेते हैं इसे। और अभी हमें लेना है कॉर्नफ्लेक्स। तो मैंने यहाँ पे एक पैकेट तकरीबन कॉर्नफ्लेक्स लिया है और देखें ये थोड़े से लंबे हैं तो मैंने इसे क्रश कर ले रही हूँ जिससे ये थोड़े से टूट जाए और अच्छी सी कोटिंग इसकी आ सके। तो बस इसे हाथों से ही क्रश कर लीजिएगा। और अब इसकी कोटिंग बनाने के लिए हमें ना एक दो चीज़ें मिक्स करनी है, जिसके लिए हमने जो भी क्रश कर कर कॉर्नफ्लेक्स लिया है ना, इसे प्लेट में निकाल लेते हैं। और साथ ही हमें दो ब्रेड स्लाइसेस का क्रम्स चाहिए होगा, जो कि मैंने फ्रेश बनाया है, ये भी ले लिया मैंने। और अब इसमें हमें पेरी पेरी मसाला लेना है, जो कि स्प्रिंकलर आता है ना, वो मैंने लिया है। और इसे मैंने तकरीबन इसमें स्प्रिंकल किया है वन टीस्पून। और देखें ये अच्छी सी हमारी कोटिंग का मिक्स तैयार है, साइड कर लीजिए। और अब आपने वो डिप लेना होगा, डिप को मैंने इस तरह से बड़े प्लेट में निकाल लिया है, जिससे ये जो स्टिक्स है ना, इसमें अच्छे से डिप हो पाएँगी, कोट हो पाएँगी। और अब ये जो हमारी कॉर्नफ्लेक्स वाली कोटिंग थी, इसमें हमें इसको कोट कर देना है, जिससे इसकी ऊपर की लेयर बिल्कुल क्रिस्पी क्रंची हो जाएगी जब ये फ्राई होगी तो, और अंदर से बहुत ही ज़्यादा अच्छा सा टेस्ट मिलेगा आपको। तो ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार सा यमी सा ये स्नैक बनता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने सारे के सारे बना लिए हैं और अब जब सारे बन जाते हैं तो हमें इसे शैलो फ्राई करना है, जिसके लिए मैंने हल्का सा ऑयल गरम कर लिया है, बिल्कुल तेज़ आंच पे कर लिया है। और अब इसमें मैंने ये स्टिक्स डाल दी हैं। डालकर इसे एक मिनट के लिए सिकने दे रही हूँ। उसके बाद मैं इसकी साइड को चेंज करूँगी, क्योंकि काफ़ी अच्छा ऑयल गर्म होता है तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि अंदर से सारी चीज़ें कुकड हैं। बस हमें इसको क्रिस्पी बनाना है, क्रंची करना है, तो बस इसे हाई फ्लेम पे फ्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। और ये देखिए बिल्कुल गोल्डन से प्यारे से दिख रहे हैं ये, तो इसे निकाल लीजिए और गर्मा गर्म सा ये मज़ेदार आलू चिकन कांदे स्टिक्स बनकर तैयार हो गया है, जो कि आपने देखा कितना आसान है बनाना। बहुत ही मज़ेदार सा है, चटपटा सा है, यमी सा लगता है, टेस्टी है, बच्चों को बड़ों को सभी को अच्छा लगेगा। तो एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इजी सिंपल आलू चिकन स्टिक्स ज़रूर बनाएं। कैसी बनी मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लग रही है आपको तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, इसे शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। इसी तरह की और भी नई नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपीज़ लेकर फिर फिर मैं मिलूंगी आप सभी को। तब तक अपना अपनी फैमिली का रखिएगा बहुत सारा ख्याल, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा, अपना प्यार सपोर्ट भी बनाए रखिएगा। Bye, thanks for watching.